हेलो बच्चों, हमारा प्रश्न है अगर y बराबर साइन ओमेगा टी है तो वो इंटीग्रेशन ऑफ y dt का मान ज्ञात कीजिए। लिमिट जो है जीरो से ये बच्चों t होगा, ये कट गया है। तो यहाँ ए ए ना ए नॉट तथा ओमेगा अचर राशियाँ हैं। इसके उत्तर कुछ इस प्रकार ए बी सी डी दिए गए हैं। चलिए इस प्रश्न को हल करते हैं। Y बराबर ए साइन ओमेगा टी दिया है तो हमसे पूछा है जीरो से टी जो है इसका लिमिट दिया है, ये आप याद कीजिए। तो चलिए बच्चों यहाँ पर ये अचर राशि है इसका अब और अब साइन y बराबर ए साइन ओमेगा टी, तो चलिए इसका हम समाकलन करते हैं। समाकलन करेंगे तो इस प्रकार ये समाकलन का चिन्ह है, y d x x के सापेक्ष ये अचर राशि है तो ये बाहर आ जाएगा अचर राशि, तो ये हो जाएगा आपका sine omega t d t. अब हम बच्चों करेंगे इसका सॉल्व, तो ए अब हमें क्या दिया है, लिमिट भी दिया है, तो हम इसका जब समाकलन करेंगे तो समाकलन इसका हो जाएगा, साइन का होता है माइनस कास, ये हो जाएगा ओमेगा टी। अब बच अब हम बच्चों यहाँ पर टी का जो गुणनफल है उससे अगर हम डिवाइड कर देंगे ओमेगा से तो इसका ये समाकलन हो जाएगा। अब हमें बोला है लिमिट जीरो से टी तक का मान निकालना है, तो यहाँ से जीरो से टी, ये लोअर लिमिट हो गया, ये बच्चों अपर लिमिट हो गया। इसको हम लिख सकते हैं ए ओमेगा जो है अचर राशि है तो ये भी बाहर आ जाएगा, तो ये ये माइनस भी बाहर आ जाएगा, तो ये आपका हो जाएगा कास ओमेगा टी, लिमिट जो हो जाएगा जीरो से टी तक। अब बच्चों हम इसको जो सॉल्व कैसे करते हैं देख आइए देखते हैं। ये आ गया, तो पहले हम ऊपर वाले लिमिट को रखते हैं, फिर माइनस, फिर जी नीचे वाले लिमिट को, इसका जो सॉल्व करेंगे ये हो जाएगा कास ओमेगा टी की जगह हम टी रख देंगे टी, फिर उसके बाद हमें क्या दिया है कि अब लिमिट जीरो रखना है तो माइनस कास ओमेगा जीरो रखना है, तो आइए ये हो जाएगा माइनस का ए बाई ओमेगा, ये होगा कास ओमेगा टी ही रहेगा, ये जीरो हो जाएगा, तो कास जीरो की वैल्यू एक होती है, ये हो जाएगा। अब हम इसको थोड़ा और सिंपल में कर देंगे, ये माइनस का इधर चला जाएगा, गुणा हो जाएगा, तो ये हो जाएगा ए बटे ओमेगा, ये हो जाएगा एक माइनस कास ओमेगा टी, तो इसका उत्तर जो है A by omega one minus cos omega t हो जाएगा, जो कि इसका आंसर ए ए करेक्ट आंसर है। आशा करता हूँ यह प्रश्न आपको समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।